Hi everyone, this is Dr. Jai Mehta here from Mumbai. आज के हमारे podcast में हमारे साथ है Dr. Jatin Shah. Dr. Jatin is one of the most well-known and respected fertility specialist of our city of Mumbai as well as of India. मैं मेरे पूरे करियर में Dr. Jatin का बहुत आबारी रहा हूँ क्योंकि he has treated me like a son throughout my career. मेरे स्टार्टिंग के days से लेके अभी तक हर छोटे चीज में उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है. Jatin सार, थैंक यू for all what you have done for me in my life. And in today's podcast, I wanted to ask you, काफी बार लोग इतने IBF करते हैं, तो IBF में जो पैरा-IBF चीजे रहती हैं, उसमें सबसे important question लोगों को यह रहता है, कि IBF करने के बाद क्या bedrest करना mandatory है यार तो इस चीज पर आपका क्या opinion है? So basically, 25-30 साल से हम लोग practice कर रहे हैं, आज तब किसी को bedrest नहीं दिया है, although it is very popular, yeah, it's a popular thing के bedrest करना चाहिए. So more or less, you know, it is women, talking to women, के लिए नहीं तो आराम कर, क्यो रिस्क ले रही है, कि मुझे मैं के जाना है, मैं वाह जा के आराम करूँगी, Right, doctor को बोल दो कि मुझे आराम की जरूवत है, So a lot of things, जिसके वज़े से ये bedrest बहुत famous हो गया है, But actually, अगर आप scientific logic देखते हैं, तो uterus में कोई air space नहीं है, बिल्कुल, दोनों जो लेहर है वो एक दुसरे के साथ चिपके हुए है, और बीच में air नहीं है, That way, embryo is fixed. Bedrest का कोई logic ही नहीं है, आप कितना ही movement करो, dance करो, jumping करो, वो embryo बहुत से हिले का नहीं है, बहुत सारे studies भी हुए अभी जिसमें उन्होंने radionuclide imaging किया है, Embryo को tag करके कि कितना movement होता है, अगर right minute में patient कड़ा हो गया, It moves one millimeter in only one percent of patients. So 99% में, there is no movement of the embryo. So bedrest की बिलकुल कोई logic है नहीं, एक recent study भी हुई है Spain में, जहां में 10 minute bedrest, and negative bedrest. 10 minute करना है के एक गंटा करना है, 15 दिन का कोई study ही नहीं करना है, उसमें भी प्रूव किया गया, कि अगर 10 minute से ज्यादा bedrest करते हो, success rate drops by 13%. When we are talking, 40-50 तगा का success rate, तेरा तगा बड़ी आख्या रहती है. So drop in 13% for doing bedrest means actually it is negative. So best thing is to move around, go back to office, go back to work, आप जोदी काम रोज करते हैं, routine activities करते नहीं, at the most आप कहते हैं, तो it's okay, उसमें भी अब रिसर्च है कि सायद सिमें गया, फ्लूइड में कोई implantation factors भी हो सकते हैं, बिलको शाया, इंटर्फोस भी permit करना चाहिए, so there is absolutely no restriction, किसी भी woman को IVF के बाद, कोई restriction की जरुवत है नहीं, bedrest तो बिलकुली जरुवत नहीं है, हमारे क्लेडी में 10 minutes में पेशर्टी हो जाती है, या फ्ले होने के बाद भी आती है तो बहुत यान रखा, मैंने तो बूरा पंदरा जिन में एरी नहीं पैठ से नहीं, किसने का, अब सिलिंग क्यों देख रहे हो, पंदरा जिन तर सिलिंग देखते रहोगे, तो वही IVF भूते रहेगा दिमाग में, तो साइकोलोज़ी कर ये आपकी क्योंकी इडिया एक ऐसी कंट्री है, जहाँ पर यह सारे डिसिजन देखिए IVF देख रहने आती हैं लिए पांने में उड्योज़ा जाते हैं, सो इफ जहाई यानमें द्रीख से ज्यादा डिसिजन ले लिते हैं, medically जैसे की डॉक्टर जतिन ने कहा bedrest करना जरा भी recommended नहीं है in fact bedrest करना आपके लिए harmful हो सकता है right this is scientifically proven तो भगवान के लिए मेरा in fact सारे mother-in-law's को ये दर्खवास्त है कि आपके बहु आपकी बेटी जो IVF करवा रहे है उनको आप कुछ भी और करवालों पर bedrest मत करवाईए और एक add-on question इस चीज़ को लेके है क्योंकि हमारे country में काफी सारे houses ऐसे है जिसमें ground floor है plus first floor है लोगों का ये बहुत common doubt रहता है कि sir मेरे building में lift नहीं है मेरे घर में first floor से ground floor ground floor से first floor क्या मैं कर सकता हूँ और इसके साथ में और एक question ये पूछते है कि जब मैं office जाता हूँ तो मैं normally office रिक्षा में जाता हूँ अब रास्ते ठीक से है ने क्योंकि रिक्षा में तोड़ा up and down होगा या घर में stairs चड़ने के टाइम पे कुछ होगा क्या ये करने के वज़े से पोस-embryo transfer मुझे कुछ problems हो सकते हैं या ने अगर आपकी CD चड़नी है तो यह क्या दो फ्लोर आराम से चड़ सकते हैं थोड़ी आप चाहो तो जस्ट फॉर psychological satisfaction थोड़ी speed गड़ा तो अगर आप भाग के उपर जाने तो उससे चाहेगे चल के उपर जाएए पॉर्टोल्स वगर तो थोड़ा ध्यान डखना ही है बटागी सफ़स जो ट्राइब कर रहा है था रस्बन राइब कर रहा है अटो वाला द्राइब कर रहा है ता आप अल्वेस इंसक्शन दे सकते हैं कि बबाज रादीरे से सब्बाल के चलाना इस पे एक और एड़न है कि काफी पेशेंट कूछते है कि मैं इंदियन स्टाइल रहे हमारे या तॉयले तो यूज़ कर हू या वेस्टर्न कमोड़ी यूज़ करना है अगें उसमें कोई फरक नहीं पड़ता है इंडियन या वेस्टन दोनों यूज़ कर सकते हैं उसके लिए आपको कोई स्पेशल नहा बातरूम करने की जरुवत लिए बिल्कुल इस आर वरी इंपॉर्टन पॉंट्स जो आप लागे विश्यों करें I think what is very important for people to understand is that remember IVF beyond a certain point in time is a god or a nature dependent procedure मतलब आपके डॉक्टर भले आपके लिए बहुत मेहनद करते हैं आप best doctor के पास जा रहे हैं best embryos बने सब कुछ अच्छा होने के बावजूद एक predefined threshold है जिससे ज्यादा unfortunately success rate नहीं होता ये अगर आप accept कर ले तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि ये जो peripheral चीज़े हैं काम पे नहीं जाना घर का काम नहीं करना खाने बीने में restrictions रखना bed rest करना you know office नहीं जाना ये सारे activities का IVF के success rate को ले के scientifically कोई proven role नहीं है emotionally ही role है सिर्फ और इसलिए मेरी ये इच्छा रहेगी के जो भी patient IVF कर रहा है वो खुद के अलावा आपके family में जितने भी लोग है प्लीज ये podcast ये video उनको भी दिखाईए so that ये जो misconceptions है ये निकल जाए I hope ये podcast बहुत blunt था you know जिसमें एक्तम bluntly हमने bed rest करने की ना कही है and I hope patients इस instruction को follow करेंगे कि यो follow करने से आपका success rate का आप at least 13% safeguard कर पाए उने questions to this you can post in our comments box हम में से कोई आपको get back करेगा thank you so much Jatin sir for joining in this podcast